हेलो गाइस तो आज मैं आपको एक टॉय आयरन बना के दिखाने वाली हूँ। तो उसके लिए हमें एक जिंक जिंक वाला कार्डबोर्ड का पेपर चाहिए। जैसा मैं दिखा रही हूँ, उतने साइज़ का ही लेने, लेना है आपको, ओके? और हमें एक ग्लू चाहिए। और जो एल्कोहल शाइन का पेन होता है, उसके पीछे में जो एक निब होती है, वो चाहिए। एंड हमें एक कैप चाहिए, कोई भी कैप चलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने इसे सीजर से काट दिया है। देन हमें इसे और थोड़ा सीजर से काटना पड़ेगा। ये देखिए, काटने के बाद हमें आयरन का साइज़ लेना है, ओके? तो आयरन का साइज़ मेरे ख्याल से ऐसा होगा, तो हमें वैसा ही काटना है। तो हमें पहले ऐसे काटना है, ये देखिए। एंड then मैं थोड़ा ट्रायंगल साइज़ का बनाने वाली हूँ। ज़्यादातर आयरन मतलब थोड़े से कर्व होते हैं, तो मैं भी कर्व बना रही हूँ थोड़ा सा, पर ट्रायंगुलर ही है, ओके? तो ये देखिए, ये कुछ ऐसा काटना है आपको। एंड then ऐसे पोजीशन में आपको फिर से थोड़ा सा ऐसे कर्व करके यहाँ तक काट लेना है, ओके? तो देखिए, ये कट चुका है। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे शेप का। एंड then हम इस बचे हुए पीसेस को साइड कर देंगे, ओके? एंड इस पीस को, इस कैप को इस पीस में लगाएँगे ग्लू की हेल्प से, ओके? तो हमें यहाँ पे थोड़ी सी ग्लू लगानी है। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे एक लाइन जैसी। थोड़ा सा हमें बिखराना है उसको। ये देखिए, हो गया। और अभी हम ग्लू को साइड कर देंगे। एंड इस कैप को यहाँ पे ऐसे थोड़ी देर के लिए ऐसे दबा के रखेंगे। तो गाइज, उसी के अंदर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना, ओके?
तो हमारा कैप जो है थोड़ा सा चिपक गया है। हमको आपको जल्दी जल्दी दिखाना है ना, इसीलिए ज़्यादा अच्छे से चिपका नहीं है, बट मैं आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा जल्दी कर रही हूँ। आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ओके? तो ये हमारा कुछ ऐसा दिख रहा है अभी, ये देखिए। एंड ये जो होती है ना कैप की ये वाली साइड एक स्टिक के जैसी, हमें उसे ऐसे ऊपर करना है और जो एल्कोहल साइन के पीछे की निब उसे हमें ऐसे लगा देना है। ये देखिए, ऐसे देख सकते हैं आप। तो ये देखिए हमारा आयरन बनके रेडी हो चुका है। ये देखिए, जो बारबी डॉल्स होती है ना, अगर आपको उनके लिए कुछ बनाना हो तो आयरन ज़रूर बनाए, बिल्कुल ऐसे। आप यहाँ इसके पीछे कोई सिल्वर पेपर देके नीडल से थोड़ा सा टैप टैप कर सकते हैं। मैंने वो नहीं किया है क्योंकि हमारे घर पे सिल्वर रैप ख़त्म हो चुका है, इसीलिए। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और लाइक ज़रूर कर दीजिए, ओके? और अगर ये आयरन आपको अच्छा लगा हो तो घर पे ज़रूर बनाइएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा आपको ये आयरन कैसा लगा, ओके? Bye guys.